हेलो एवरिवन आज आईप्रो मैंने अपने आप दोरी से की है पर मैं आज वैक्स से किस तर से आईप्रो करनी चाहिए वो वीडियो लेके आई हूँ अभी बहुत ही ट्रेंड है कि वैक्स से आईपरो हो रही है तो मैंने सोचा के दो ही बार में एक जटके में ही जो आईपरो हो जाती है तो मैं भी करके देखू इसलिए मैंने फ़र्श्ट बार यह वीडियो भी बनाया है और मैंने आइब्रो भी करना स्टार्ट कर दिया है और मैं देख रही हूँ किस तर से मेरी आइब्रो हो रही है या नहीं आपको अच्छे से जो wax की knowledge है तो ही आपको wax से आइब्रो करियेगा नहीं तो आइब्रो में रिक्स कभी भी नहीं लेना क्योंकि मेरा हाथ जमा हुआ है मैं अपनी आइब्रो खुछ से ही बनाती हूँ इसलिए मैं आज wax से मैं आज try कर रही हूँ और मैं भी कर रही हूँ और मेरे student को भी दिखा रही हूँ कि किस तर से wax से हमें आइब्रो threading करनी जाहिए तो मैंने अच्छे से आइब्रो को काट लिया है उपर उपर करके फिर मैंने इस तरह से आइब्रो की लाइन को छोड़ते हुए और अच्छे से मैंने अच्छे से उसे कोम करते हुए छोटी से पीछी से और संबालते हुए मैंने इस तरह से छोटी से स्ट्रिप्स से उससे अच्छे से दबाते हुए मैं निकाल रही हूँ तो यह वीडियो आप भी देखिए आप वैक्स कर रहे हैं और आपको अच्छा बहुत नौलेज है तो आप भी इस तरह से वैक्स से आइपरो कर सकते हैं मुझे तो यह एक अच्छा लगा, मैंने बहुत सारा वीडियो देखा है, रिल्स देखा है, तो मुझे लग रहा कि मुझे भी इस तरह से करना चाहिए, तो मैंने आपको दिखाने के लिए ही मैं वेक्स से कर रही हूँ, पर मुझे बहुत ही अच्छा लगा कि वेक्स से हम ए अच्छे से आखो पर इस तरह से पकड़के और हमें बहुत सारा ध्यान रखके इस तरह से एक ही जटके में हमें स्ट्रिप्स को खिच लेना चाहिए जो अगर आपका स्ट्रिप्स छूट जाता है के कुछ होता है तो वहाँ पे हमारा खुन जम जाएगा इसलिए आपको नहीं जो आता है तो बिल्कुल भी ट्राइ नहीं किजिएगा मैंने इस तरह से बड़ी केची से पहले आपके पास जो केची ना हो तो इस तरह से बड़ी केची से भी आप काट सकते हैं फिर मैंने मेरी जो फेवरेट केची है छोटी सी आईब्रो की उससे इस तरह से मेजे जादा के हैर हैं उससे अच्छे से इस तरह से काट रही हूँ इससे इस तरह से काटने के बाद इस छोटे से ब्रस से मैंने अच्छे से उसे कॉम कर लिया है ताकि जो हमारे वैक्स में एक भी बाल जो फस जाएगा तो हमारी आईब्रो खराब हो सकती है इसलिए अच्छे से हमें हैर को इस तरह से एक ही डायरेक्शन में करते हुए हमें वैक्स लगाना चाहिए और मैंने होट वैक्स लिया है गोल्ड का मैंने गर्म वैक्स लिया है उससे हमने ठंडा करते हुए अच्छे से फूक मारते हुए इस तरह से में लगा रहे हुए और अच्छे से आइब्रो पे गिरेना आइब्रो में चिपकेना इस तरह से ध्यान रखते हुए एक तम ही ध्यान से मेरी आखों का पलग भी नहीं जुग रहा है इतना में ध्यान से मैं लगा रही हूँ और मैं इस तरह से लगा रही हूँ वेक्स को लगाने के बाद मैंने अच्छे से इसे आईब्रो के उपर लगा दिया है एक लाइन से दे दी है मैं कभी भी फेस वेक्स करती नहीं हूँ इसलिए मैंने आईब्रो के उपर ही जहां मैं आईब्रो आईब्रो करती हूँ वहीं पेही में अच्छे से लगा के फिर मैंने चोटी सी स्टिप से उससे अच्छे से आईब्रो के हैर आना जाए उस हिसाब से मैंने चिपका दिया है और मैंने अच्छे से उसे चिपकाने के बाद मैंने उंगलियों से उसे टाइट पकल लिया है और देख लिया है कि कहीं ह हमारे आईब्रो के हैर तो अंदर नहीं फस गए है वो देखने के बाद एक ही जटके में मैं निकाल रही हूँ फिर बाद में मैंने इस तरह से सीथी पेले क्रोस में करके निकाल दिया फिर मैंने इस तरह से सीथी करके मैंने मेरी आईब्रो पॉइंट वाली है तो मैंने पॉ वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा थैंक यू